हेलो गाइस, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो कोई भी टॉपिक का रिलेटेड मिस ना हो। Now start करते हैं अब Carbohydrates से। तो Carbohydrate का जो इंडिविजुअल यूनिट होता है उसे हम कहते हैं Monosaccharide, ठीक है, which is micro molecules, bio micro molecules, acid soluble pole में मिलता है, ठीक है, that is sugar भी कहते हैं। So sugar are sweet and water soluble carbohydrate, ठीक है, they are basically form of carbon hydrogen oxygen in the ratio of one is to two is to one. Example इसका glucose या राइबोस, ठीक है, glucose या राइबोस। सो glucose आपका कितना है, सिक्स कार्बन कंपाउंड है, राइबोस जो है फाइव कार्बन कंपाउंड है। सो ये रहा उसका Structure, देख लीजिएगा glucose और राइबोस का, ठीक है, C six H twelve O six, C five H ten O five, one is to two is to one ratio में रहते हैं, ठीक है। टू थाउजेंड एटीन में क्वेश्चन पूछा था Structure को लेके, इसलिए मैं biomolecules का एनसीईआरटी का Structure पर फोकस इतना कर रहा हूँ, दिमाग में रख लेना है बस, ठीक है। सो अभी हम पढ़ेंगे डायरेक्ट Carbohydrate पॉलीसेकेराइड में चलते हैं। चलिए, एकदम टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी इजी है, एकदम टेंशन नहीं लेना है, मज़े से पढ़ना है। पॉलीसेकेराइड, पॉली मतलब नहीं, सेकेराइड मतलब इंडिविजुअल यूनिट से बन के बना हुआ है। So polysaccharide are polymers of sugar that is monosaccharide, ठीक है। पॉलीसेकेराइड जो है वो मोनो मतलब इंडिविजुअल यूनिट से बन के रखा हुआ है। सो sugar Carbohydrate तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है Monosaccharide, ठीक है, जो एक यूनिट होगा। अगर दो से नौ यूनिट होता है Monosaccharide तो उसे बोलते हैं Oligosaccharide, Oligosaccharide. और अगर टेन से ज़्यादा यूनिट होता है Monosaccharide का उसे हम बोलते हैं पॉलीसेकेराइड। जस्ट सिंपल क्लासिफिकेशन है नहीं, मैं बता दे रहा हूँ, केमिस्ट्री में मिल जाएगा ये, ठीक है, Oligosaccharide, पॉलीसेकेराइड। अब ये Monosaccharide भी डिपेंडिंग ऑन कार्बन नंबर, ये ट्रायोस, ठीक है, टेट्रोस, पेंटोस, हेक्सोस रहते हैं। तो पेंटोस sugar का एग्जांपल है राइबोस sugar, हेक्सोस का एग्जांपल है आपका glucose, उस तरीके से। सो उतना नहीं जाना, बस हम चलते हैं एग्जाम्पल में कि starch. सो जैसे कि आपको पता है starch इसे पॉलीसेकेराइड, तो भैया इसका इंडिविजुअल यूनिट क्या है, तो glucose है भैया, glucose. तो starch इसे homopolymer of glucose. Why homopolymer? क्योंकि सिर्फ glucose plus glucose plus glucose plus glucose आपका बनाता है starch, ठीक है। ऑब्वियसली उसका स्ट्रक्चरल मॉडिफिकेशन होता है, काफ़ी फोल्डिंग होती है starch में, ठीक है। तो cellulose is a homopolymer of glucose, alright, and glycogen is also homopolymer of glucose, and inulin, सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा that is inulin. So inulin is your homopolymer of fructose. काफ़ी मिस्टेक होता है, ध्यान रखिएगा। सो, पहले तो हमने ये देख लिया भाई किसका क्या पॉलीमर है, तो अब इसको चलिए पढ़ते हैं वन बाय वन। <clears throat> और उससे पहले उसके बाद भी देर आर कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड, कुछ कुछ पॉलीसेकेराइड ऐसे हैं जो कि कुछ अमाइनो एसिड से मिलकर भी बने हैं, जैसे ग्लूकोसामाइन। glucose में that is sugar में आप जब एमाइन लगा दोगे तो उसको बोलेंगे ग्लूकोज एमाइन, ठीक है। एंड अगर आप उसमें एसिटाइल लगा देते हो glucose में तो एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन व गैलेक्टोसामाइन, ठीक है। So this are complex polysaccharide. And इसका एग्जांपल है कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड का एग्जांपल है आपका Chitin. So chitin is a homopolymer of N acetyl glucosamine that is NAG, याद रखिएगा होमोपोलीमर है, ठीक है, नाग। और ये कहाँ मिलता है, ऑलरेडी हमने पढ़ा है। So it is found in the exoskeleton of arthropods, जैसे हमने देखा था कॉकरोच, एंड फंगाई का सेल वॉल में मिलता है Chitin, जो कि होमोपोलीमर है क्या का, एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन का, ठीक है। नाउ हाउ दिस कार्बोपोलीसेकेराइड जो मोनोमरिक यूनिट है sugar कैसे ज्वाइन होते हैं। सो ये आपस में जो है dehydration reaction oxygen water molecule को रिलीज करके ज्वाइन होते हैं, और जी से glucose, तो याद रखिएगा उनके बीच में जो बॉन्डिंग होगा उसे हम कहते हैं ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ठीक है। सो ये भी डिहाइड्रेशन रिएक्शन ही है, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। नाउ अभी जो है आपका जो यहाँ में हमने देखा था that is cellulose, तो cellulose आपको पता है होमोपोलीमर ऑफ glucose है, ठीक है, सब starch एंड glycogen सभी, बट starch जो है प्लांट का मेन फूड रिजर्व है, और हमारे बॉडी में मेन फूड रिजर्व क्या होता है, glycogen होता है, ठीक है, जो कि लीवर्स और मसल्स में स्टोर्ड होकर रहता है, तो प्लांट का starch. और सिमिलरली आपका जो पेपर देखते हो, ठीक है, पेपर या पेपर जो बना है वो भी cellulose मटेरियल का ही बना हुआ रहता है, ठीक है। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दा था। और लास्ट पॉइंट इसके रिगार्डिंग यहाँ मैं बता रहा हूँ कि starch जो होता है उसका हेलिकल Structure होता है। हेलिकल Structure बना के वो क्या करता है, अगर आयोडीन के साथ आप रिएक्ट करो तो आयोडीन को यहाँ ये होल्ड कर लेता है सब रीजन में, ये सब रीजन में। तो iodine test में जब आप पोटैटो में आयोडीन सॉल्यूशन डालते हो तो वो जो है ब्लू कलर देता है, क्यों? बिकॉज आयोडीन मॉलिक्यूल्स उस हेलिकल पोर्शन में अटैच हो जाता है, so giving blue colour, so positive test दिखाता है। बट cellulose का Structure जो है एकदम लीनियर रहता है, वो हेलिकल नहीं बनाता तो वो आयोडीन को होल्ड नहीं पर होल्ड नहीं कर पाएगा, इसलिए cellulose आपका नेगेटिव टेस्ट दिखाता है iodine test में, आयोडीन के साथ, ठीक है। ओके, तो और एक Structure है ये Structure glycogen का, इसका जो Structure होता है ब्रांचिंग Structure होता है, और जैसे कि पता है ये लीनियर फॉर्म है देखिए, और ये ब्रांचिंग बना रहा है। और आपको पता है राइट हैंड है आर फॉर राइट तो रिड्यूसिंग एंड है, लेफ्ट हैंड जो है नॉन रिड्यूसिंग एंड है, ठीक है। मुद्दा क्या है कि इसको यहाँ जूम करके दिखाया हुआ है, तो जो लीनियर Structure होता है ना, ये रहा देखिए लीनियर Structure, आपस में जुड़े हुए बाय ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, डिहाइड्रेशन रिएक्शन से बना हुआ है। बट इनके बीच में जो बॉन्डिंग होता है अल्फा वन फोर बॉन्डिंग होता है, glycosidic bond, alpha one four glycosidic bond, ठीक है, क्योंकि वन एक कार्बन एक sugar का वन और दूसरे का फोर्थ नंबर कार्बन जुड़ता है, सल्फा वन फोर।
लीनियर में, और ये ब्रांचिंग है, सीधी वाला ब्रांचिंग। और अगर ब्रांचिंग का बात आता है तो ब्रांचिंग में वो आपस में जुड़े हुए हैं थ्रू अल्फा वन सिक्स ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज व ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, ठीक है, बस यही बताना था। सो इतना के साथ आपका जो Carbohydrate है, पॉलीसेकेराइड है, काफ़ी है, ठीक है। कौन किसका पॉलीमर है, होमोपॉलीमर, हेट्रोपॉलीमर सब देख लेना है, काफ़ी सॉल्व कर पाओगे आप आराम से, ठीक है। सो नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं nitrogenous base, nucleic acid, alright.